नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। हरियाणा विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी की पहली लिस्ट पर होती चर्चाओं के दौरान अब भारतीय जनता पार्टी के कई दिग्गज चेहरे नाराज होते हुए नजर आएंगे और कई चेहरे बागी होते हुए भी दिखाई दे सकते हैं। कई चेहरों का निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरना भी तय हो सकता है। बिहार में लोकसभा चुनाव के मद्देनजर हमने कई चेहरे देखे, जिसमें से आरजेडी के ऐसे चेहरे थे जो निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरे, जिसमें हिना शहाब, जहां महागठबंधन की तरफ से पप्पू यादव और जहां एनडीए की तरफ से पवन सिंह का नाम सुर्खियों में था, निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरे, लेकिन पप्पू यादव की ही जीत होती हुई नजर आई। ऐसा ही हाल विधानसभा चुनाव को देखते हुए हरियाणा में देखा जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी 23 उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर सकती है एक से दो दिनों के अंदर, और इस बीच में जिस लिस्ट को लेकर चर्चा हो रही है उस नामों की अगर हम बात करें तो इसमें कई नाम गायब नजर आते हैं और कई नाम ऐसे हैं जिन्हें पहली बार भारतीय जनता पार्टी ने मौका दे दिया है। लिस्ट से पहले उन दो नामों की चर्चा कर लेते हैं जिसमें भारतीय जनता पार्टी इस बार फेर बदल करती हुई नजर आई है, या कहें कि एक के साथ इंसाफ तो दूसरे के साथ नाइंसाफी हुई है। जहां kiran chaudhary जो कांग्रेस पार्टी का दिग्गज चेहरा थी, विधायिका थी तोशाम से, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने के बाद राज्यसभा सांसद निर्विरोध चुन ली जाएंगी और इसी के आधार पर देखा जाए उनकी बेटी श्रुति चौधरी अब चुनाव विधानसभा का लड़ सकती हैं। इसी के आधार पर राव इंद्रजीत सिंह जो केंद्रीय मंत्री बनना चाहते थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी लगातार तीन बार से राव इंद्रजीत को राज्य मंत्री बनाकर छोड़ दे रही है। और इसी बीच में विधानसभा चुनाव के मद्देनजर अब भारतीय जनता पार्टी से राव इंद्रजीत सिंह की यहां पर उम्मीद है कि आरती राव सिंह को चुनावी मैदान में उतारा जाए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी इस बार लिस्ट में जिन नामों को आगे लेकर आई है और जिस सीट से लेकर आई है वो चौंकाने वाले नजर आते हैं। जैसे कि उम्मीदवारों की लिस्ट को लेकर जिसकी चर्चा यहाँ पर है, इसमें अगर हम बात करें तो लाडवा से nayab saini चुनाव लड़ेंगे, लोहारू से जेपी दलाल, तोशाम से श्रुति चौधरी, जैसा कि कहा गया, भवानी से खेड़ा, भवानी खेड़ा से बात करें तो विश्वंभर वाल्मीकि चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। यहाँ पर आदमपुर से बात करें तो भव्य विश्नोई, बवाल से बात करें डॉक्टर बनवारी लाल, पटौदी से बात करें तो सत्य प्रकाश जरावता, पलवल से बात करें तो दीपक मंगला, वल्लभगढ़ से बात करें तो मूलचंद शर्मा, फरीदाबाद से बात करें तो विपुल गोयल, सोहना से बात करें तो संजय सिंह, महेंद्रगढ़ से रामविलास शर्मा, हिसार सिटी से सावित्री जिंदल, जिंद से कृष्णा मिड्डा, कैथल से लीला राम गुज्जर, पंचकुला से ज्ञानचंद गुप्ता, जागधरी से कंवलपाल गुज्जर, अंबाला कैंट से anil vij, थानेसर से सुभाष सुधा, पानीपत ग्रामीण से महिपाल ढांडा, नारनौंद से कैप्टन अभिमन्यु, बादली से ओपी धनखड़, नागला चौधरी से डॉक्टर अभय सिंह यादव। ये लिस्ट है जिसमें तेईस नामों को आगे किया गया है और इसमें तोशाम से kiran chaudhary की बेटी श्रुति चौधरी का नाम है, लेकिन इस लिस्ट में अटेली से किसी भी नाम की चर्चा नहीं की गई है और ना ही आरती राव सिंह का नाम है, यानी कि अटेली सीट को महत्व अभी भारतीय जनता पार्टी ने नहीं दिया है। इस आधार पर कहा जा रहा है कि पहली लिस्ट जो जारी होगी, क्या उस दौरान हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी को कई दिग्गज चेहरों के चलते नाराजगी का सामना करना पड़ सकता है। आपको क्या लगता है, हरियाणा विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी क्या इस बार भी चालीस पार का नारा पूरा करती हुई नजर आएंगी या फिर चालीस से भी कम सीटों पर सिमट कर रह जाएंगी? क्या है आपकी राय इस मुद्दे को लेकर? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।